केसे होंगे किसान भाईयों आप सब भी बड़िया में होंगे मेरे चैनल पर आपका सबका स्वागत है किसान भाईयों यह देखिए अनार के छोटे फल पर यह देखिए आप छोटे फल में से फल प्रक्रिया संपूर्ण पूर्ण हो चुकी है यह आप देख सकते हैं अनार के छोटे फल साइनिंग लाजवाब आप फ्रूट देख सकते हैं यह देखिए यह फ्रूट सेटिंग भी देखिए यह देखिए लाजवाब फ्रूट सेटिंग आप देख सकते हैं छोटे छोटे एक पौदे में 120 तक टेडी सेट हुई है हमारे यहां यह भी देख सकते हैं आप यह आप देखिए लाजवाब फ्रूट सेटिंग अब भी तो फ्रूट आना बंदी नहीं हुए चालूई है आप देख सकते हैं यह छोटे छोटे फल यह भी देखिए यह देखिए छोटे फल यह देखिए अभी यह देखिए साइज 100 ग्राम से कम है अभी तो 100 ग्राम से ठीक है लेकिन हम अभी जीवा अमरूत बेग में से फटिलाइजर है ऐसे फल बन जाए तो आप जीवा अमरूत बेग आती है मैं वो आपको दिखाता हूँ यह देखिए मेरे पास दो जीवा अमरूत बेग है यह देखिए यह जीवा अमरूत बेग इसमें हम गाय का गोबर एक बसो लिटर की टांकी में आप दस किलो गाय का गोबर पांच किलो गूड पांच किलो चास पांच किलो बेशन पांच किलो गवमूत्र वो सभी मिक्स करके इसमें एक मैना के लिए छोड़ देते हैं बात में हम वो शुरू करेंगे ट्रिपेरी के संद्वारा यह आप देख सकते हो इसमें हम सर्गू की फली सर्गू के पान पोविस में फटिलाइजर बनाते हैं वो छोटा वाला बेग है यह हमारा बड़िया बेग है बड़ा वाला यह देखिए पांच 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 यह देखिए इसमें पूरा बना के उसमें अनार के प्लांट को देते हैं एक एक कड में 25 25 लीटर के आसपास है वो हम पानी में ड्री पेरी केसन में अनार के प्लांट को देते हैं यह हमार के अनार के प्लांट आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया पत्ती भी लाजवाब है और्गेनिक कार्बन में तो यह इतना बेक बहुत बढ़िया है प्लांट में और्गेनिक कार्बन अब यह पत्ती देख सकते हैं अनार की लाजवाब है साइज़ेबल पत्ती है फ्रूट पी बढ़ेंगे साइज उसके तेजी से बढ़ेंगे फ्रूट का यह प्लांट में फ्रूट सोपारितक बन जाए ऐसे बन जाए तभी यह हम चलाते हैं जीवामरूत में से यह देखिए फ्रूट भी देखिए चोटी बड़ी सभी साखा में फ्रूट है यह भी चलाते हैं यह देखिए साइज़ेबल यह देखिए फ्रूट आप कलर देखिए नेचरल कलर साइनिंग देखिए फ्रूट पे पत्ती पे भी आप देख सकते हैं पत्ती कितना बड़ा है जितना पत्ती बड़ा उस हिसाब से फ्रूट का साइज बड़ेगा पत्ती अच्छा होगा तो तो साइज तो बड़ेगा ही बड़ेगा फ्रूट का यह देखिए और भी प्लांट में मैं दिखाता हूँ मरून कलर है अभी मरून में से ग्रीन कलर आएगा फ्रूट में आप देख सकते हो यह सब्भी प्लांट में बड़िया साइज बल फ्रूट यह देख सकते हैं उपर तक है आप देख सकते हैं उपर तक ही फ्लाचवा फ्रूट अभी ठंड की मौसम शुरू हो चुकी है पानी आप कंट्रोल ज्यादा पानी मत दीजिए फ्रूट को प्लांट को सभी को फ्रूट पूरी साइजबल बनाने के लिए कम पानी दीजिए बाद में घर्मी के अभी ठंड सुरू होगी यह पानी कम दीजिए यह देख सकते हैं आप कि अभी दे के अभी फ्रूट आना सुरू है यह देखिए चोटा फल है लेकिन फ्रूट पे आप चोटे फलो तो थ्रीप्स के आप जेग कीजिए फंगस के वातावरान कम होगा तो फंगस का एटेख हो सकता है चोटे फल पर लेकिन तूफ हो तो उसमें फ्रूट पे कम फंगस आती है चैनल पर नए हो तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो अच्छा लगे तो सेर कीजिए हनार की जानकारी मैं आपको वीडियो द्वारा दूँगा पimpιαा से स्वारा कीजिए मैं नए्यों प्रफट कीजिए वीडियोोग सेर किया थाउड मैं टुरणा अल